नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का मेरे YouTube channel पर, जिसका नाम है Knowledge In Hindi. और आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं, अगर आपके पास भी है laptop या computer जो कि windows 10 का है और आपको इसमें लोकेशन चालू करना है, यानी जिसे हम जीपीएस कहते हैं, आप इसमें लोकेशन चालू करना चाहते हो, शायद आपका कोई काम हो या आप किसी को लोकेशन भेजना चाहते होंगे, तो मैं आपको बताने वाला हूं कि आप लोकेशन कैसे चालू कर सकते हो। आइए जानते हैं। इसके लिए कुछ सेटिंग्स हैं जो आपको करनी पड़ेगी पहले। तो सबसे पहले आप अपने लैपटॉप में विंडो बटन प्रेस करें, तो अपने लैपटॉप का विंडो बटन प्रेस करें। यहाँ पर आपको सर्च करना है सेटिंग्स। सेटिंग्स को सर्च करें और सेटिंग्स ओपन कर लीजिए। अगर आपको ऐसा नहीं मिलता है सेटिंग्स, तो यहाँ पे आप विंडो बटन प्रेस करें फिर से, यहाँ पर आपको मिल जाएगा सेटिंग्स का आइकन। आप इस पर प्रेस करोगे तो भी आपको यही पेज देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर आपको कई सारे ऑप्शन मिल जाएंगे। यहाँ पर आपको थोड़ा नीचे की तरफ एक ऑप्शन मिलेगा जिसका नाम होगा प्राइवेसी। आप इस पर टच करिए या क्लिक करिए, आपके पास ऐसा पेज आ जाएगा। थोड़ा बहुत चेंज भी आपको मिल सकता है। नीचे की तरफ साइड में ध्यान दीजिए, आपको यहाँ पे एक ऑप्शन मिलेगा लोकेशन, वरना नीचे की तरफ करके देखें आपको ज़रूर मिलेगा। तो लोकेशन पे क्लिक करें, यहाँ पे आपके पास ऐसा पेज आ जाएगा। यहाँ पे आपको मिलेगा लोकेशन फॉर this device, यहाँ पे आप इसे ऑन कर लीजिए और यहाँ पे आप इसे डिफ़ॉल्ट लोकेशन सेट कर सकते हैं। चेंज पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आप इसमें लोकेशन चेंज भी कर सकते हैं। सेट डिफ़ॉल्ट पे क्लिक करें और ये किसी को अपनी लोकेशन देना चाहते हैं तो यहाँ से आप इसमें मैप्स में दे सकते हैं। और यहाँ पे आप इसका जो हिस्ट्री है उसे डिलीट कर सकते हैं। यहाँ पे दिखा रहा है let's map access your precise location, इस पर हम यस करते हैं और यहाँ पे ये हमारी लोकेशन बताने लग जाएगा। तो ये आ चुका है। तो यहाँ पे हम करीबन सीलमपुर साइड में हैं, तो दिखा रहा है ये सीलमपुर दिल्ली में। तो ऐसे आप इसको इस्तेमाल करें और यहाँ पे आप इसकी और भी सेटिंग कर सकते हैं, आप इसे भी चेक आउट कर सकते हैं। वीडियो अच्छी लगी है वीडियो को लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर आपका कोई सवाल है तो कमेंट करना मत भूलिएगा।